जैहिन सातियों स्वागत है आप सभी का अपने यूटूब चैनल ग्यान आर्बियल में दोस्तों आपको पता है कि आपके जो एक्जाम लगे हैं चाहे वो वनवच्छक का हो ग्राम विकास अधिकारी यानि यूपी ट्रिपल सी वीडियो का रिख्जाम हो या फिर यूपी प हमने आपसे बताया था कि हम संपूर हिंदी क्लास शुरू कर रहे हैं दोस्तों आपको उता दे तीन क्लास आपके अल्रेडि हो चुकी है ठीक है और चौती क्लास आज हम ये लेकर रहे हैं अब इसमें हम देखेंगे हिंदी का नाम करड मैं आपको बता दूं कि हमारे साथ जुड़ जाएए दोस्तों हम संपूर हिंदी आपको तयार करवाएंगे फिरी आपकोस्ट में उसके अलावाँ जीके यूपी ससल और इस्टैटिक जीके सब कुछ आपको हमारे इसी चैनल मिलेगा थोड़ा सा दोस्तों आपको करना क्या है कि चैनल को सब्सक्राइब पर लेना और आप मैं वदा दूं कि देखिए यूपी ट्रेपल सी वीडियो और वन रच्छा का लगवग एक जैसा स्रेवास कि इसमें पत्त्र लेखन भी है तो हमने इसक प्लेश्ट करने वाले या फिर प्लेश्ट बहुत ज्यादा मात्तों हिंदी ठीक है तो हमने अलग-अलग बना दी चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो देखिए हमने जो आपके पहले वीडियो थे उसमें हमने हिंदी का उत्भो देखा मतलब हिंदी पैदा कैसे आथ दोस्तों वो क्या होता है zijn ज्रम लेता या फिर पैदा होता कि उसके बाद осьका नाम क्रण होता तो हिंदी का नाम हिंदी कैसे पढ़्डा उसका नामक्रण कैसे हुआ तो इस्के बारे हम इस वीडियो में बात करने बांड़ हैं तो देखिए पहले चीज़ यस की क्या कि पाकिस्तान और भारत के बीचों इस एक नदी वहिद गाती है और मैं आपको दादाउं यहां पेछे दोस्तो इरानी लोग इरानी आप जांते हैं इरान के लोग यह दोस्तों क्या करने थे आपको लोग साखो क्या बोलते हैं और धाको क्या बोलते हैं तो इस प्रकार से दोस्तों सिंदू को वो लोग हिंदू पर्देश कहते थे क्या बोलते थे जैसे सब लोग सिंदू प्रदेश कहते उसी परकार से लोग हींदू प्रदेश कहते थे आप देखे उन्होंने सिंदू को कहते हैं अब देखे इसे दिले उसमें से दोस्तों उकिमांतरा हड़ गई तो हिंद बन गया ठीक है और फिर दिले दिले चलकते तो इकट योग होने लगा, ठीक है, एक बार दोबारा पता दें, की कैसे हिंदी नाम करण परा है, दोस्तो, себя, आपके, अपने भारास से दोस्तो,ña-दी पहले थी, इसलिए, इसको सिंदु प्रदेस कहते थी, औरर इना इरानी लोग साकोह और धाको दा बोलते थी, इसलिए, प्रत्ते इजोड़ देगा इसलिए हिंदी सब्द बन गया, तो चलिए इसके बारा हम थोड़ा सा, लिखिद रूप में देखते हैं, मोखिक रूप से हमने आपको समझा दिया, आप समझ भी रहोगे कि हिंदी कैसे निकला, सिंधु नदी का कारण, हिंदु पड़ा हिंदु से उंकी मांतरा हटा दी हिंद हो गया हिंद में फिर दोस्तों प्रत्य जोड़ते यानि वहां से हिंदी सब्द बन गया चलिए अब आपको बताने कोशिस करते हैं कि समझेगा हिंदी सब्द कैसे बना तो हिंदी सब्द की उत्पत्ती ठीक है भारत के उत्तर पस्ची में प्रवाहमान सिंदु नजी से सम्झेगा है कि इन देशों के बीच में है और कभी ये हुआ था ठीक है चलिए अब दोस्तों आपको बता है कि हिंदी सब्द की उत्पत्ती भारत के उत्तर पस्ची में प्रवाहमान यानि प्रवाहमान मतलब पहने वाली के विजेसी यात्री कास करके कौन के इरानी जिनको हम फार्सी वोलते हैं धूस्तों ठीक है तो एरानी लोग दोस्तों क्या करते थे धार ऑरदोगते और कैसे इसको सिंदू कातेश कहते थे मगर दोस्तों याद रखेंगे जो इराणी लोग है वह साको क्या बोलते हैं और दोस्तों दॉस्तों धा और दोस्तों को हिंदू कहा जाने लगा अब मैं पता दूँ सिंदु को हिंदु कहा मगर दोस्तों उसके बाद क्या होता है कि हिंदु में से हिंदी सynnद बन चाहर कि वहगा होता है हारसी भासपा के समंधकार का प्रदे ए जोड़ैता तो हिंदी बन जाता है, वहीं से दोस्तों हिंद में अगर प्रत्य जोड़ दिया, तो हिंदी बन गया, तो यहीं से हिंदी का नाम करन हो जाता है, मतलग इस परकार से दोस्तों हिंदी सब्द का नाम करन हुआ, मैं आपको बता दूँ कि हिंद सब्द में एक जोड़ने से हिंदी बन जा है इसी जो indy गणा इसी से युझानी में इंडिका सबसार होता है और इणिका को दोस्तों इंग्रेजी में ही इंडिया कहते है और इस ही इंडिया से भारत नाम का भाष्टेश का नाम इंडिया पड़ गया ठीक है आपora ह step देख्या और याह रख organize यह सब्द हिंद की भासा के अर्थ में प्रियोंग होने लगी अब यहां से याद रखेंगे सरपरतम क्या होता है कि बारत में एक फारसी कभी हो ते जिनका नाम पनाम हुता है इन्होंने सब्द का प्रियों किया समस्थ भारती भासाओं के लिए न आ कर के दोस्तों उन्हों संभरता मद् देश की भासा के लिए ही देसी वह करे लिए उन्हों हिंदमभी सब्ण कर दो किस ने सब्धा कर कोई जोग ओठ एक दूसरों के नहीं वह सब्रखा round कि देखिए आप देखिए हिंदी सब्द के लिए सरवर्थम हिंदी भासा का प्रियोकिशने किया दोस्तों सर्फुद्दीन यज्दी ने किया था कि देखिए और बताथे हिंदी भासा के लिए सब्सक्राइब किस ने किया तो गार्साद अतासी अब यहां से कैसे बनेंगे प्रत्ते दोड़के लिए सब्सक्राइब कि लिए और बसकतर प्रत्ते लोड़के हिंदी लोग 278 कि हिंद में हिंदी सबस्ट यह आइं इरानियों कि भाशन क्या बनेगा और हिंदी किस देन तो इरानियों कि ठीक है डी ही लेटिस्ट इसाइँ बिए अर्टिक संस्कित से आप हिंदी राज-भासा क्या है हिंदी को क्या बनाएगा राजवासा ये भी आपके यूप एसाई 2021 में पूछा गया कोश्चन है ठीक यह वैसे आगे बता चुके हैं मगर देख लीजेगा इनको रिपीट करते हैं जिससे आपको ये बिल्कूर अच्छे से याद हो जाएंगे आपको पता है हम पहले बता भ दोस्तों यह भी पूछा गया प्रतम विश्वंदी समयलन कहा हुआ नागपुर में इसलिए प्रतिवार 10 जनुरी को मनाते हैं 200 हिंदी दिवास दोनों दोनों याद रखेंगे और आपके यूप साहीं पूछेगा कोशन अब देखे कब से सुरू हुआ देखे कोशन प्रतिवार से हिंदी दिवास मनाएं गे चलिए अब दोस्तों बताते हैं कि हिंदी परती खड़ी बोली और खड़ी बोली जनक किसको मानते हैं अमीर खुसरों कि यह कोशन भी आपका पूशा गया अब दिक हिंदी साहित के जनक कौन है तो भारते दू हरिश्चन जी है ठ परकारी कॉलेज लाहूर में पढ़कर सुना आएगा था कि हिंदी हाँ वतन है हिंदुस्ता हमारा मौंब्द इकबाल की है और यह पंक्तियां दोस्तों रचना किसमें की गई है बंगेदारा में ठीक है तो यह आप समझ कहोंगे हिंदी समंदित की हिंदी कर नाम करण कैसे है थाली हुआ तरी किसे सब्बें करेंगी खुदे को करना चा। पूछेगा है कि हिंदी सम्मेलन करा आप से कोचेगा कि परथम हिंदी सम्मेलन कहां हुआ याद रखना को पूरे हिंदी सम्मेलन करें और को आपके यूपीश हाइं दोस्तों सवस्सेहा कोशन है हिंदी संभूण से नहीं कहीं कहले कोशं सो कहा इंदिस मे法ण। में यह तो बहुत जादा इंपॉर्टन तो पहला विस्ते समेलबं का हुआ नार्पुर में भारत में कब चौदा देखे दस जनुरी के चौदा इसलिए दस जनुरी को हम क्या मनाते हैं विश्ते हिंदी दिवास ठीक है दूसरा विश्ते समय लंग हो मौरिसस में कभ वुआ तो 28 से लेकर करते हैं 30 से काश तो 1976 में कोशन आया है कि देखें दूसरा 22 समयलन कहा हुआ तो मौरिसस में हुआ है ठीक है फिर तीसरा 22 समयलन कहा हुआ तो अपने भारत में दिल्ली में हुआ दोस्तों कब से कब तक अच्छी निशची समयलन कहा हुआ तो 29 में क्याने क्या तो अठीक है तो साथा 22 समयलन कहा हुआ है सूरी नाम संद्रिशन का हुआ है तो जोहां सबर्ग दच्छी अफ्रीका में दोस्तों बारा से लिख करके चौई सितंबर के बीच और दसवा कहा हुआ दोस्तों अपने भूपाल में आपके मद्ध प्रदेश में भूपाल पढ़ता है भारत में दस जनुद दस से लिख करके दोस्तों सब्सक्राइब कहा हुआ है तो दोस्तों मौरिसस में तो यह आपको बिल्कुर अच्छे सियात रगना है बेतरी नहीं से और दोस्तों आप बता दें कि अगर आप हमारी e-book पर्चेस करना जाते हैं दोस्तों पर्चेस कर सकते हैं आपको e-book मिल जाएगी PDF में दोस्तों यह संदुजन समझाता किसे किस के विछ हुआ है और आपको आपको क्लास कैसी लगत दोस्तों कंधैसर करके आवद सजाएगा कैसी लगी अच्छी लगी बुरी लगी कुछ भी लगी कुछ भी लगी किばिचीte कि यूग है चलिए ठेंक्यू मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्रेम म तब करे जाए हिन्जे भारत बंदे मातन, thank you, love you all.